Hello guys, good evening. So guys, ये विजन की फर्स्ट एंड सेकंड नवंबर की डेली करंट अफेयर्स की मैगजीन है। तो चलिए गाइस, हम आज की फर्स्ट न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। Regional rural bank get rupees six seventy crore from centre to meet regulatory requirements. तो गाइज ये जो न्यूज़ है हमारी G S three economic section में कवर होगी। देखो गाइज, आपको नाम से ही समझ में आ रहा है कि रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए क्या है कि सिक्स सेवेंटी करोड़ रुपीज़ इन्फ्यूज़ किए जाएंगे किसमें, रीजनल रूरल बैंक्स में। देखो गाइस, अभी क्या है, जो करंटली क्या है, हम क्या कर रहे हैं, हर एक सेक्टर को क्या कर रहे हैं, रिकैपिटलाइज कर रहे हैं। जैसे हम बैंक्स को भी क्या कर रहे हैं, उनके लोन्स को रिस्ट्रक्चर कर रहे हैं, या उनको भी हम कैपिटल क्या कर रहे हैं उसमें इन्फ्यूज़ कर रहे हैं। उसी तरह क्या अभी हम जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं उनको रिकैपिटलाइज कर रहे हैं, और इसके अंडर हम क्या करेंगे, जो कैपिटल सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे किनको, रीजनल रूरल बैंक में। अब इनको जो कैपिटल सपोर्ट हम प्रोवाइड करेंगे वो सेंटर, स्टेट गवर्नमेंट और जो बैंक स्पॉन्सर बैंक है वो तीनों क्या करेंगे, उनको सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे in the ratio of fifty, fifteen and thirty five. मतलब कि जो पचास परसेंट पैसा सेंटर देगा, फिफ्टीन परसेंट पैसा स्टेट गवर्नमेंट देगी और पैंतीस परसेंट जो पैसा होएगा उसमें स्पॉन्सर बैंक देगा। इसका एम यही है कि ताकि जो हम क्या कर सके, जो रीजनल रूरल बैंक की जो एक मेंटेन करना होता है उसने अपना capital to risk weighted asset ratio nine percent की, उसको हम मीट कर सके। मतलब कि अभी जितनी भी कैपिटल हमें चाहिए ताकि हम नाइन परसेंट रेशियो को मेंटेन कर सके, उसको वो पूरी कर सके। देखो ये आपको पता ही होगा कि capital to risk weight assets ratio क्या होता है। बैंक की जो कैपिटल है उसके रिलेशन में उसके वेटेड जो रिस्क में कितने एसेट्स हैं उन्हीं को हम क्या बोलते हैं, सी आर ए आर। जो आर आर बीज हैं ये आपको पता होना चाहिए कि फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, जिसका एम क्या होता है, ये मेनली किन को क्रेडिट करते हैं, किन को फाइनेंस करते हैं, एग्रीकल्चर या डिफरेंट जो रूरल सेक्टर्स हैं उनको फाइनेंशियली फंड करते हैं, ठीक है। अब इनमें क्या करते हैं, जैसे आपको पता है गाइस, जो बैंक्स होते हैं उनका अंडर क्या होता है, उनको अपने चालीस परसेंट जो लोन होते हैं वो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग देनी होती है। लेकिन जो रीजनल रूरल बैंक्स हैं इनको अपना सेवेंटी फाइव परसेंट जो क्रेडिट होता है वो प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग में देना होता है। देखो इस प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग का मतलब क्या होता है कि हम पैसा जैसे उन सेक्टर्स को दें, जैसे एग्रीकल्चर में दें, या फिर जो स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स को दें, या फिर जो माइक्रो एंटरप्रेन्योर्स हैं, रूरल आर्टिसन, इनके अंडर जो हम पैसा देते हैं इनको हम बोलते हैं प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग देते हैं, ठीक है। इसको हमने सेटअप किया था किस रिकमेंडेशन पे, नरसिम्हा कमेटी के। तो गाइस ये आप याद रखना कि किसकी रिकमेंडेशन पे इसको हमने सेटअप किया गया था, on the recommendation of Narasimha working group, that is in the nineteen seventy five. और इसके बाद हमने क्या किया था, इसको जो रीजनल रूरल बैंक एक्ट के अंडर इसको एस्टेब्लिश किया गया था। जो पहला आरआरबी था ये भी आपको पता होना चाहिए, प्रथम ग्रामीण बैंक था जिसको हमने सेटअप किया था नाइनटीन सेवेंटी फाइव में। इश्यूज क्या फेस किए जा रहे हैं, देखो सबसे बड़ा इशू यही है कि इसके पास लोन्स के लिए काफ़ी एक्सेसिव एप्लीकेशन है। इसके अलावा क्या है, जो इसका कंट्रोल है वो बहुत ज़्यादा हेड ऑफिस के द्वारा एक्सेसिव कंट्रोल, अ, में लिया जा रहा है, जिसकी वजह से जो इसके फंक्शनिंग है वो कहीं ना कहीं डिफिकल्ट हो रही है, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट न्यूज़ पे पढ़ते हैं, final round of coal mining auction starts today. तो गाइस ये हम काफ़ी बार पढ़ते हैं। तो गाइस ये जो हमारी न्यूज़ है G S three environment section में कवर होगा।
देखो इस पहली बार ऐसा है कि जो कोल माइंस है गवर्नमेंट ऑफर कर रही है प्राइवेट कंपनीज को। देखो ये आपको पता है कि ऑक्शन या फिर जो हम मतलब कि जो कोल माइंस का जो ऑक्शन करते हैं वो गवर्नमेंट कभी भी प्राइवेट कंपनीज को अलाउ नहीं किया था, ठीक है। अगर प्राइवेट कंपनीज क्या कर सकती हैं, अगर उन्हें as a raw material coal चाहिए तो वो ले सकते हैं। लाइक अगर उन्हें अपना जो फाइनल प्रोडक्ट बनाना है किसी प्राइवेट कंपनी को, जैसे स्टील बनाना है जहाँ पे उनको raw material as a coal चाहिए तो उस पर्पज़ के लिए क्या है वो कोल ले सकती हैं, लेकिन वो फॉर सेलिंग पर्पज़ क्या है कोल को नहीं ले सकती। लेकिन अभी क्या किया, ये आप काफ़ी बार मैं आपको पढ़ा भी चुकी हूँ, ये इंडिया में पहली बार हुआ है जब हमने क्या किया कोल माइंस को ऑफर किया प्राइवेट कंपनीज को कि वो आप एज अ सेल पर्पज़ के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो। 38 कोल ब्लॉक्स को ऑफर किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ कोल के द्वारा ऑक्शन के लिए, लेकिन क्या 19 कोल ब्लॉक्स में क्या है कंपनीज ने इंटरेस्ट शो किया है। इससे पहले क्या गवर्नमेंट ने अभी क्या किया था, मिनरल लॉस अमेंडमेंट एक्ट 2020 लाया है, जिसके अंदर उसने क्या किया था, गवर्नमेंट ने अमेंड किया था M M D R act, that is the mines and minerals development and regulation act 1957 को अमेंड किया था, और साथ में जो coal mine special provision act 2015 था इनको भी अमेंड किया था, जिसके अंदर हम क्या कर सकते हैं कमर्शियल ऑक्शन को क्या करती है लॉन्च किया था। देखो जो एम एम डी आर एक्ट है वो रेगुलेट करता है कि ओवरऑल जो भी माइनिंग सेक्टर है उसको रेगुलेट करता है। इससे पहले जो कोल माइनिंग स्पेशल एक्ट 2015 का आया था वो क्या करता था, उसके अंडर क्या था, जो भी हम माइंस को एलोकेट करते थे या ऑक्शन करते थे उसके एलोकेशन को सुप्रीम कोर्ट ने कैंसिल कर दिया था 2014 में। इसका रीज़न मैंने आपको पहले भी बताया होगा कि 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने क्यों कैंसिल किया था, क्योंकि तब क्या हुआ था जो प्राइवेट कंपनीज थी उन्होंने मतलब कि आई मीन मोनोपोली स्टार्ट हो गई थी, इस वजह से उसको कैंसिल किया था। अभी क्या है सी एम एस पी एक्ट के बाद क्या है कोल माइंस को कभी भी हम किसी भी प्राइवेट कंपनीज को नहीं देते थे। कंपनीज को अगर कोल ब्लॉक्स के लिए पहले अप्लाई करना होता था और उसके बाद जो इंटर मिनिस्ट्रियल कमेटीज़ हैं वो पूरी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद क्या है उन्हें अलाउ करती थी कि हाँ अब आप क्या कर सकते हो कोल माइन को यूज़ कर सकते हो या कोल ब्लॉक को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि पहले जो प्राइवेट कंपनी था वो किस तरह से जो कोल अगर उन्हें चाहिए होता था वो क्या करती थी, वो पहले एक एप्लीकेशन सबमिट करती थी, फिर उस एप्लीकेशन को जो एक कमेटी होती थी वो उसको इन्वेस्टिगेट करती थी, फिर वो उनको राइट दे देती थी अगर उन्हें सही लगा। अगर कमर्शियल कोल माइनिंग हम ऐसे अलाउ कर दें तो इससे क्या होएगा, जो हमारा कोल प्रोडक्शन है वो इंक्रीज होएगा, हमारे जो इंपोर्ट पे जो हम डिपेंडेंट है वो रिड्यूस होएगा, एफिशिएंसी इंक्रीज होएगी और हमारी फॉरेन इन्वेस्टमेंट भी अट्रैक्ट होएगी। कमर्शियल माइनिंग का मतलब आप समझ सकते हो कि इसमें क्या जो प्राइवेट सेक्टर है वो कोल को कमर्शियली यूज़ भी कर सकते हैं विदाउट प्लेसिंग एनी, उसके ऊपर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। मतलब कि प्राइवेट कंपनीज अब क्या कर सकती है, अपने प्लांट में तो उसको यूज़ कर ही सकती है एज अ रॉ मटेरियल, लेकिन उसको मार्केट में सेल भी कर सकती हैं। सो गाइस आई होप आपको समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, ministry of health and family welfare issues guidelines for managing the mental illness among the corona virus pandemic. So ये देखो जो मेंटल इलनेस के जो इश्यूज होते हैं वो सोशल इश्यूज में भी कवर होते हैं, लेकिन आप चाहो तो इसको G S three science and technology section में भी कवर कर सकते हो, लेकिन मोस्टली ये जो इश्यूज हैं ये सोशल इश्यूज में कवर होते हैं। देखो अभी जो गाइडलाइंस आपको पता है जब से मतलब कोरोना वायरस पेंडेमिक चली है तो उसमें जो मेंटल हेल्थ केयर है हमने कहीं ना कहीं उसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस दिया है। अब ऐसा क्यों है, इस गाइडलाइंस को इसलिए इशू किया ताकि हम क्या कर सकें, लोगों का जो रिस्क है उसको मिनिमाइज कर सके ऑफ कोरोना वायरस एक्सपोजर, और साथ में जो वल्नरेबल पेशेंट्स हैं जिनको मतलब कि कुछ साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स हैं जो फेस करें या फिर जो हमारे front line health care workers हैं उनको हम क्या कर सके, प्रोटेक्ट कर सके। अभी क्या तीन ग्रुप्स हैं जो मेंटल हेल्थ से काफ़ी अफेक्टेड है इस पेंडेमिक के दौरान। सबसे पहले जो पेशेंट, एक सेकेंड आने लग गए हैं, अब आपको ऐसी आवाज़ें आया करेंगी। इसमें क्या जो तीन ग्रुप्स हैं जो मेंटल हेल्थ से अफेक्टेड हैं, जो पेशेंट जो ऑलरेडी कंफर्म्ड कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन है उनको, उनमें कहीं ना कहीं मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स डेवलप हो रही हैं। इसके अलावा प्री एग्जिस्टिंग पेशेंट हैं जो साइकेट्रिक डिसऑर्डर से फेस कर रहे हैं। इसके अलावा जो मेंटल हेल्थ कंसर्न्स है जो जनरल पब्लिक है फेस कर रही है। अब गाइडलाइंस क्या है, देखो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक लिंक सेटअप करेंगे एक मेंटल हेल्थ एस्टेब्लिशमेंट में और जो कोविड डिजिग्नेटेड हॉस्पिटल है किसी भी डिस्ट्रिक्ट में उनके बीच में एक लिंक सेटअप करेंगे ताकि ईजिली क्या कर सके, जो फैसिलिटीज़ है उनको हम ट्रांसफर कर सकें। ठीक है, मतलब आपका कोई भी डिस्ट्रिक्ट है, कोई भी सिटी है, उसमें एक मेंटल हेल्थ हॉस्पिटल भी होगा, कोविड डेजिग्नेटेड हॉस्पिटल भी होगा, उन दोनों को एक लिंकेज प्रोवाइड करेंगे तो दैट हम ईजिली फैसिलिटीज़ को हम क्या कर सकें, शेयर कर सकें। हम क्या करेंगे, जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे like infrequent hand washing, disposal of waste and sanitising the establishment. इसके अलावा हम क्या करेंगे, जो अथॉरिटीज़ होंगी वो नोडल ऑफिसर को नॉमिनेट करेंगी, जो क्या करेंगी इन सब टास्क को क्या करेंगी, पीरियोडिकली क्या करेंगे, रिव्यू करेंगी, अपडेट करेंगी और शेयर करेंगी विद मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल्स। ठीक है, चैलेंजेस क्या है, देखो चैलेंजेस यही है कि जो पेशेंट जो ऑलरेडी साइकोट्रिक, अ, डिसऑर्डर्स में मतलब कि ऑलरेडी जो फेस कर रहे हैं या फिर जिनके पास मानिया के सिम्टम्स हैं, उन लोगों को आइसोलेट या क्वारंटाइन करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसके अलावा ये देखा गया जो इंडिया है वो अपने हेल्थ बजट में से ओनली पॉइंट जीरो सिक्स परसेंट ही स्पेंड करता है ऑन मेंटल हेल्थ केयर। ये आपको ऑलरेडी पता है कि इंडिया ऑलरेडी हेल्थ में काफ़ी कम स्पेंड करता है अपनी जीडीपी का, लेकिन उसके अंडर भी अगर जो हेल्थ बजट के अंडर भी हम मेंटल हेल्थ केयर पे बहुत ही कम क्या करते हैं, स्पेंड करते हैं। इंश्योरेंस कंपनीज भी क्या होती है, मेडिकल इंश्योरेंस जो मेंटल हेल्थ केयर में इंक्लूड नहीं करती, मतलब मेडिकल इंश्योरेंस के अंडर जो मेंटल डिसऑर्डर्स हैं उन्हें क्या नहीं करती, ऐड नहीं करती। इसके अलावा ये देखा गया टेन लाख पॉपुलेशन के अंदर ओनली थ्री साइकेट्रिस्ट अवेलेबल है, विच इज़ बहुत जो बहुत ही ज़्यादा कम है। नेक्स्ट पे पढ़ते हैं, ये आपको पता ही होगा पाकिस्तान ने अभी क्या किया, जो गिलगित बाल्टिस्तान को एक प्रोविजनल स्टेटस इशू कर दिया है, ठीक है। तो गाइस ये जो न्यूज़ है हमारी G S two international relations में कवर होगी। तो गाइस हमने काफ़ी बार पहले पढ़ी थी एक बार न्यूज़, ठीक है, जब पाकिस्तान ने बात की थी कि हम उसको प्रोविजनल स्टेटस दे देंगे, लेकिन अब फाइनली दे दिया है। पाकिस्तान ने अनाउंस कर दिया कि जो गिलगित पाकिस्तान है वो फुल फ्लेज प्रोविंस है, जिसके पास सभी कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है किसके, पाकिस्तान की। जो गिलगित पाकिस्तान है वो जम्मू एंड कश्मीर की प्रिंसली स्टेट का पार्ट था, लेकिन कब से पाकिस्तान के कंट्रोल में, फ्रॉम फोर नवंबर 1947 से पाकिस्तान के कंट्रोल है, जब वहाँ की जो पाकिस्तान आर्मी थी और जो ट्राइबल मिलिटेंट्स ने उसको इन्वेड कर लिया था। 2018 में गिलगित बाल्टिस्तान ऑर्डर को ऑलरेडी पास किया गया था, जिसके अंडर यही था कि हम जो गिलगित बाल्टिस्तान को फिफ्थ प्रोविंस बनाएंगे और इंटीग्रेट करेंगे इस प्रोविंस को with rest of the Pakistan by legislative, judicial and administrative measure. 1949 से देखा गया है कि ये पाकिस्तान गवर्नमेंट के अंडर डायरेक्ट कंट्रोल में है, कौन सा, गिलगित बाल्टिस्तान का एरिया।
अभी क्या है जो बालूचिस्तान, इसके अलावा जो चार और प्रोविंस है पाकिस्तान के वो कौन कौन से हैं? बालूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध, ये और चार प्रोविंस है। अब फिफ्थ कौन सा हो गया? गिलगित बाल्टिस्तान। इंडिया ने ऑलरेडी पाकिस्तान को बोल दिया कि जो एंटायर जो जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो यूनियन टेरिटरी है, साथ में इसके अंडर हमारी गिलगित बाल्टिस्तान ये एरिया हमारी इंडिया का ही पार्ट है, ठीक है, they are integral part of India. और पाकिस्तान को इमीडिएटली बोला है कि इसको आप वेकेट कर दो from the Indian territory of Gilgit Baltistan. अब गिलगित बाल्टिस्तान के ऊपर जो हमारा इतना लड़ाई हो रही है, इंडिया के लिए इसका सिग्निफिकेंस क्या है? देखो सबसे पहले क्या ये स्ट्रेटेजिक एरिया है और सेंट्रल एशिया और चाइना आप इस एरिया से क्या कर सकते हो, एंटर कर सकते हो। इसके अलावा क्या जो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर है वो गिलगित बाल्टिस्तान से होकर गुजरता है। इसके अलावा क्या है यहाँ पे इंपॉर्टेंट ग्लेशियर है जैसे सियाचिन ग्लेशियर है जो यहाँ पे लोकेट है। साथ में क्या है जो यहाँ पे जो इंडस रिवर है उसका जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा है, जो इस एरिया को एक एनर्जी सिक्योरिटी पर्पज से काफ़ी इंपॉर्टेंट बना देता है, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको ये भी समझ में आया होगा। नेक्स्ट न्यूज़ बढ़ते हैं, all India trade union Congress turns 100। तो गाइस ये जो टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मॉडर्न इंडिया में भी जो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन, अ, जो कांग्रेस का टॉपिक है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कभी भी आप टेस्ट सीरीज देते हो तो इससे रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो गाइस ये जो न्यूज़ है जी एस वन हिस्ट्री में ही कवर होगी। 1920 में आपको पता है all India trade union Congress को फॉर्म किया गया था किन लीडर्स के द्वारा, एक एक पॉइंट इसका बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। लाला लाजपत राय के द्वारा, नारायण मल्हार जोशी, जोसेफ बप्तिस्ता, दीवान चमनलाल एक्सेट्रा, ताकि हम क्या कर सके इंडिया के जो लेबर है उनको रिप्रेजेंटेशन प्रोवाइड कर सके at the League of Nation International Labour Organisation में। लाला लाजपत राय इनके फर्स्ट प्रेसिडेंट थे all India trade union Congress को, तो ये आपको पता होना चाहिए। साथ में जो दीवान चमन लाल थे वो इनके फर्स्ट जनरल सेक्रेटरी थे। कांग्रेस इसो all India trade union Congress का जो गया सेशन हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी, सॉरी जो कांग्रेस का जो गया सेशन हुआ था 1922 में, उन्होंने क्या किया था, फॉर्मेशन जो ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन की जो फॉर्मेशन हुई थी इसको वेलकम भी किया था, फेवर किया था, सपोर्ट किया था, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ था, all India trade union Congress है वो स्प्लिट हो गई थी दो भाग में, दैट इज 1929 में national trade union federation form हो गया था और 1931 में red trade union Congress form हो गया था। इंडिया में जो लेबर मूवमेंट है वो ऑलरेडी वैसे 1877 में ही स्टार्ट हो गया था, जब पहली बार जो स्ट्राइक हुई थी वो नागपुर के एम्प्रेस मिल्स में हुई थी, जिसके बाद क्या है फैक्ट्रीज एक्ट को भी अडॉप्ट किया गया था 1881 में। बॉम्बे मिल हैंड एसोसिएशन भी 1890 में फॉर्म हुई थी अंडर द एन एम लोखंडे, जो कि फर्स्ट वर्कर ऑर्गेनाइजेशन थी। इसके बाद जो पहली रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइज ट्रेड यूनियन थी इंडिया में वो मद्रास लेबर यूनियन थी, जो किसके द्वारा फॉर्म की गई थी, बीपी वादिया के साथ इन 1918। 1920 में आपको पता ही होगा जो अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन था उसको भी फाउंड आउट किया गया था किसके द्वारा, अनुसुईया साराभाई के द्वारा, जो कि वुमेन लेबर मूवमेंट की एक मतलब कि पायनियर थी, ठीक है। तो गाइस ये आपको ये पता होना चाहिए कि ऑल इंडिया ट्रेड यूनियन बनने से पहले कब से ये जो लेबर के मूवमेंट थे वो शुरू हो गए थे, तो इसकी भी आपको बेसिक नॉलेज थोड़ी पता होनी चाहिए। ट्रेड यूनियन क्या होता है ये आपको पता ही होगा, लेबर यूनियन ट्रेड यूनियन क्या होते हैं, दे आर द ऑर्गेनाइजेशन जो वर्कर्स के द्वारा फॉर्म की जाती हैं, जिनका कॉमन इंटरेस्ट होता है, ताकि उनको क्या है जो उनके इंटरेस्ट हैं वो प्रोटेक्ट रहें, जैसे वर्किंग आवर्स या फिर जो मिनिमम वेजेस है वो सब उनको मेंटेन रहे, और एक वर्कर्स और मैनेजमेंट में एक लिंक होता है, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब चलते हैं हम अपनी छोटी छोटी न्यूज़ पे।
Strategic policy and the facilitation bureau. तो गाइस ये जो न्यूज़ है ना, देखो आपको शायद ये देख के ना कभी भी नहीं आपको वो समझ में आएगा कि ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का इनिशिएटिव है। तो गाइस इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये ज्वाइंट इनिशिएटिव है किस किसका, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष का और इन्वेस्ट इंडिया को, ताकि हम क्या कर सके, आयुष सेक्टर को सिस्टमेटिक वे में ग्रोथ कर सके, प्लान्ड वे में ग्रोथ कर सके। इसकी एक्टिविटीज़ में क्या क्या है, देखो नॉलेज क्रिएशन मैनेजमेंट होगा, strategic and policy making support करेंगे, स्टेट पॉलिसी बेंच मार्किंग होगी ताकि हम यूनिफॉर्म गाइडलाइंस को फॉर्म कर सकें, इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन होगा। कुछ स्पेसिफिक डिलीवरेबल्स हैं ब्यूरोज को देते हैं, हम क्या करेंगे, प्रोजेक्ट मॉनिटरिंग करेंगे फॉर इंटर मिनिस्टर ग्रुप्स, ठीक है, स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव होंगे, ठीक है, एक हम सेटअप करेंगे स्ट्रेटेजिक इंटेलिजेंस रिसर्च यूनिट और हम इनोवेशन प्रोग्राम को इनिशिएट करेंगे, ठीक है। तो इसमें ऐसा को समझाने वाला नहीं था, ठीक है, बस इसको आपको ये याद रखना है किसका इनिशिएटिव है, मिनिस्ट्री ऑफ आयुष और इन्वेस्ट इंडिया का, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है इसमें। रूरल डेवलपमेंट फंड क्या होता है, देखो अभी ये रिसेंटली क्या है, सेंटर ने मना कर दिया कि वो जो रूरल डेवलपमेंट फी है पंजाब से वो नहीं लेगी। क्यों? जो रूरल डेवलपमेंट फंड होता है कि सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, ये तीन परसेंट सेस होता है जो हम क्या करते हैं, जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, जैसे सपोज करो हर एक जो स्टेट होती है वो अपनी जो एग्रीकल्चर प्रोड्यूस होती है, लाइक जो वीट या कोई भी आपने अपना जो क्रॉप है उसको आपने मतलब प्रोड्यूस को जो बेचा है किसको, सेंटर को, तो उसके बाद क्या होती है, कुछ सेंटर जो है आपको उस पर सेस देता है, ठीक है। तो रूरल डेवलपमेंट फंड होता है तीन परसेंट सेस होता है जो हम एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के परचेस और सेल पे लगाते हैं under the rural development fund. ये मेनली सेंट्रल गवर्नमेंट जो परचेस एजेंसी है, आपको पता है जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ये वो देती है विच जो बाय करती है हमसे वीट और paddy every year. It is executed by Punjab rural development board with the chief minister जो है इसके चेयरमैन है। इसको फंड को जो रूरल डेवलपमेंट फंड है इसको हम कहाँ यूज़ करते हैं, हम रूरल इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट या मेंटेन करने में इसको यूज़ कर सकते हैं in and outside the mandis. National Medical Commission notifies the minimum requirements for annual MBBS admission regulation. देखो अभी क्या है, अगर कोई भी न्यू कॉलेजेस एमबीबीएस के लिए ओपन हो रहे हैं या फिर जो एग्जिस्टिंग कॉलेजेस हैं अगर वो अपनी जो सीट्स हैं उनको बढ़ा रही हैं, जैसे अगर वो अभी थर्टी स्टूडेंट्स को एडमिशन देते हैं, अगर वो अपनी सीट बढ़ा रहे हैं, फोर्टी कर रहे हैं, फिफ्टी कर रहे हैं, तो उनके लिए क्या कुछ है, कुछ गाइडलाइंस हैं, कुछ रेगुलेशंस हैं जो नेशनल मेडिकल कमीशन ने क्या किया, नोटिफाई किया। देखो सबसे पहले उन्होंने ये बोला है कि आपके पास क्या होना चाहिए, सबसे पहले जो अवेलेबल रिसोर्सेज है उनको आप ऑप्टिमाइज वे में यूज़ करो और उनको मतलब कि फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए उसको यूज़ करने के लिए, और अब मॉडर्न एजुकेशनल टेक्नोलॉजी टूल्स को हार्नेस करो। इसके अलावा क्या होना चाहिए, स्किल लेबोरेटरी होनी चाहिए, वेल इक्विप्ड होनी चाहिए ताकि हम स्टूडेंट्स को ट्रेन कर सकें। इसके अलावा इन्होंने ये बोला है जो भी अगर न्यू मेडिकल कॉलेज एस्टेब्लिश हो रहा है उसके पास कम से कम तीन सौ बेड्स होने चाहिए, वो भी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल के, for at least two years at the time of application. मतलब कि अगर आपने आज एप्लीकेशन फाइल करी है तो एटलीस्ट आपको दो साल पहले से आपके पास तीन सौ बेड्स अवेलेबल होने चाहिए। ये नहीं कि आपने बस मतलब एम बी बी एस का कॉलेज खोले उसके बाद में आप सोच रहे हो कि ठीक है अब मैं बाद में करूँगा, नहीं, ऐसा नहीं है। पहले ही आपके पास क्या होने चाहिए, ये सब होने चाहिए कि जो वो भी फुली फंक्शनल होने चाहिए।
इसके बाद क्या कुछ रेगुलेशंस हैं जो न्यू मेडिकल कॉलेजेस हैं उनके पास एप्लीकेबल होएगी, या फिर जो एस्टेब्लिश होने वाले, या फिर जो ऑलरेडी जो एस्टेब्लिश मेडिकल कॉलेजेस हैं जो अपनी एनुअल एमबीबीएस इंटेक को इंक्रीज कर रहे हैं, मतलब कि अपनी सीट्स को बढ़ा रहे हैं। नेशनल मेडिकल कमीशन को सेटअप किया गया under the national medical commission act 2019, ये आपको पता ही होगा। आगे बढ़ते हैं हम World Bank migration and development brief. तो गाइस ये जो रिपोर्ट है ये आपको ये बताती है कि माइग्रेशन या जो रेमिटेंस फ्लो है, रेमिटेंस फ्लो का मतलब आपको पता होना चाहिए। सपोज करो इंडिया की मैं हूँ, मैं यूएसए में काम करती हूँ, तो यूएसए से इंडिया में जो पैसे आ रहे हैं, लाइक अगर सपोज करो मैं वहाँ पे वन थाउजेंड डॉलर कमा रही हूँ और मैं उसको अपने देश वापस भेज रही हूँ, तो उसे हम रेमिटेंस बोलते हैं, ठीक है। अभी ये आपको रिपोर्ट आई है, आपको अपडेट बताता है कि क्या मतलब कि, अ, मतलब सिनेरियो क्या रहेगा, कितना माइग्रेशन रहेगा, रेमिटेंसेस कितने फ्लो होंगे, इन सब के रिलेटेड पॉलिसीज में आपको एक, अ, मतलब कि क्या देता है, इंसाइट देता है, ठीक है। हाईलाइट यही बोला है कि देखो कोरोना पेंडेमिक की वजह से क्या है, जो रेमिटेंसेज हैं वो इस साल गिरेंगे बाय नाइन परसेंट, मतलब near about seventy six billion dollar अभी रेमिटेंसेज जो आएंगे इंडिया में वो कम आएंगे। अभी आपको ये भी पता है कि जो रेमिटेंस सबसे ज़्यादा किस कंट्री में आता है, ये आपको पता होगा, हमने ये रिपोर्ट पहले भी पढ़ी है, इंडिया में आता है। इसके अलावा China, Mexico, Philippines, Egypt, they are the top five countries in twenty twenty to receive foreign remittance. Reasons के डिक्लाइन होने के, देखो सबसे पहले क्या इकोनॉमिक ग्रोथ वीक हो गई है, एम्प्लॉयमेंट लेवल भी कम हो गया है, ऑयल प्राइसेस भी वीक हो रहे हैं, ठीक है, डेप्रिसिएशन हो रहा है करेंसीज का, मतलब कि यूएस डॉलर के अगेंस्ट जो हमारी जो लोकल करेंसीज है, जो हमारी डोमेस्टिक करेंसीज हैं वो डेप्रिशिएट हो रही हैं, ठीक है। सुपर टाइफून गोनी, तो गाइस आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए गोनी जो टाइफून है वो आया कहाँ पे है, वो फिलीपींस में आया, जिसकी वजह से सेवन लोग क्या है मर चुके हैं। टाइफून एक ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है जो कहाँ पे आता है, वेस्टर्न पैसिफिक ओशन में आता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। टाइफून जनरली ट्रैक किया जाता है वेस्टवर्ड या नॉर्थर्न डायरेक्शन में, और ये फ्रीक्वेंटली कहाँ पे आ जाता है, वेस्टर्न पैसिफिक या ईस्ट एशिया में, ठीक है। टाइफून सीजन जो मतलब कि मेनली लाइक करता है अर्ली समर से अर्ली ऑटम में करता है, और सबसे ज़्यादा जो मानसून सीजन में है वो कभी कोइंसाइड हो जाता है, मतलब आप देख सकते हो हमारे इंडिया में जैसे वेस्ट बंगाल वगैरह में मोस्टली थोड़ा सा मानसून सीजन होता है तो वहाँ पे आता है, क्योंकि वो ह्यूमिडिटी हो जाती है ना, तो इस वजह से क्या मानसून सीजन में आता है साउथ ईस्ट एशिया में, and wet season in the eastern Japan, ठीक है। ह्यूरिकेन्स भी एक तरह का टाइफून ही है, लेकिन ये मेनली नॉर्थ अटलांटिक, सेंट्रल और north eastern Pacific, north Pacific में आता है, ठीक है। तो गाइस ये आपको पता होना चाहिए जो टाइफून है वो कहाँ पे आता है, मतलब कि वेस्टर्न पैसिफिक और ईस्ट एशिया में आता है, जबकि ह्यूरिकेन कहाँ पे आता है, नॉर्थ अटलांटिक या फिर सेंट्रल और ईस्टर्न नॉर्थ पैसिफिक में आता है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ये आपको पता ही है सरदार वल्लभ भाई पटेल है, आपने कभी देखा होगा मोदी जी ने ट्रिब्यूट दिया है, ठीक है। देखो वल्लभ भाई पटेल को इंडिया का बैरिस्टर, स्टेट्समैन, प्रोमिनेंट लीडर भी बोलते हैं ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट। इनको सरदार का टाइटल मिला था जब इन्होंने बरदोली सत्याग्रह जो कि नाइनटीन ट्वेंटी एट में आया था, जब उन-, उन्होंने इसको लीड किया था। इनकी ग्रेटेस्ट कंट्रीब्यूशन यही था कि इन्होंने क्या किया था, जो फाइव सिक्सटी फाइव प्रिंसली स्टेट्स था उनको इंटीग्रेट किया था और इन्होंने ऑल इंडिया सर्विसेज को क्रिएट किया था। नाइनटीन नाइंटी वन में इनको भारत रत्न भी मिला था। हर साल इकतीस अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है as a national unity day या फिर राष्ट्रीय एकता दिवस, ताकि हम इनकी बर्थ एनिवर्सरी को क्या कर सकें, सेलिब्रेट कर सकें। लास्ट न्यूज़, कंट्री का फर्स्ट सी प्लेन सर्विस। तो ये सी प्लेन क्या होता है, वो एयरक्राफ्ट होता है जो वाटर से टेक ऑफ भी कर सकता है और वाटर में लैंड भी कर सकता है। तो पीएम ने, हमारे प्रधानमंत्री ने कंट्री का फर्स्ट सी प्लेन सर्विसेज को लॉन्च किया बिटवीन कहाँ से कहाँ, जो गुजरात के Statue of Unity near Kevadia से लेके साबरमती रिवर फ्रंट अहमदाबाद की, इन दोनों के बीच में इस सर्विस को लॉन्च किया है। ये स्पीस प्लेन के ट्विन ओटर 300 जो ऑपरेट कौन करेगा, स्पाइस जेट के द्वारा इसको ऑपरेट किया जाएगा, ठीक है। सो गाइस आई होप आपको सब समझ में आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कोई भी डाउट हो कमेंट करना। तब तक बाय बाय, टाटा।